हेलो एवरीवन, आज डेट है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च 2023 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि बाटकेन रीजन को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था सेला टनल को लेकर के, तो सेला टनल जो है वो हमारे इंडिया का नॉर्थ ईस्ट में जो अरुणाचल प्रदेश स्टेट है वहाँ पर इस प्रोजेक्ट का कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है। ये जो सेला टनल है वो हमारा बॉर्डर एरिया जो चाइना के साथ में हम शेयर करते हैं और स्पेसिफिक तवांग रीजन जो है उसको ऑल वेदर कनेक्टिविटी जो है वो प्रोवाइड करेगा। सेला टनल इस प्रोजेक्ट का जो डेडलाइन थी उससे पहले ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो रहा है, इसकी वजह से ये न्यूज़ में बना हुआ था। और इस प्रोजेक्ट को कौन कंस्ट्रक्शन कर रहा है, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन इस, अ, सेला टनल को बना रहा है, ये आप कमेंट बॉक्स में बता दोगे। तो देखो, हमारे इंडिया का जो बॉर्डर रीजन है वहाँ पर अलग-अलग स्टेट में इस तरीके के अलग-अलग प्रोजेक्ट चल रहे हैं। तो क्लियरिफाई आपको होना चाहिए कि कौन सा प्रोजेक्ट जो है वो कौन से स्टेट में है, क्योंकि क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है कि जैसे सेला टनल प्रोजेक्ट यहाँ पर है, इसी तरीके से जम्मू एंड कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में अलग-अलग प्रोजेक्ट हैं। तो यहाँ पर प्रोजेक्ट के नेम दे देंगे, यहाँ पर स्टेट के नेम दे देंगे और मैच द फॉलोइंग में जो है वो क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा। ओके, तो ये सेला टनल की जो लोकेशन है उसको हमने डिस्कस कर लिया है। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है the Hindu के फ्रंट पेज पर, और यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन डाली गई और ये इस पिटीशन में ये बोला गया कि अभी प्रेजेंट टाइम में जो भी हम, जो भी प्रिजनर जिनको हम हैंगिंग करते हैं, मतलब कैपिटल पनिशमेंट जिनको दी जाती है और हैंगिंग जो किया जाता है उसका अल्टरनेटिव जो है वो हमें ढूंढना चाहिए, क्योंकि हमारी कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर का, ओके, जो सेक्शन 354 का सब क्लोज 5 जो है उसमें एक बात बोली गई, इसमें बोला गया है कि be hanged by the neck till he is dead. मतलब ये जो प्रोसीजर है ना वो इनह्यूमेन कंडीशन है, मतलब इसका, इससे ज़्यादा हमें इस तरीके का कोई प्रोसीजर ढूंढना चाहिए कि अगर किसी को कैपिटल पनिशमेंट देना है तो एक ही ह्यूमन तरीका जो है वो हो सकता है। इस तरीके की पिटीशन इसमें डाली गई है। तो हमारी सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया है कि हम बनाएंगे कमेटी और कमेटी जो है वो डिस्कस करेगी law universities, national law universities जो हैं वहाँ पर एक्सपर्ट से, प्रोफेसर्स ऑफ लॉ से, डॉक्टर्स से, साइंटिफिक पर्सन से, और ये एक्सपर्ट कमेटी जो है वो एक अल्टरनेटिव देने की कोशिश करेगी। पिटीशन में ये बोला गया कि अभी हमारे इंडिया में जो हैंगिंग की जाती है जैसे कि हमने देखा कि बहुत सारे ऐसे बहुत सारे ऐसे टेररिस्ट हैं जो हमारे इंडिया में काफ़ी सारी इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व थे, बाद में उनको कैपिटल पनिशमेंट दिया गया तो उनको हैंगिंग उनकी जो है की गई। तो उसका अल्टरनेटिव अगर हमें ढूंढना है तो यहाँ पर बताया गया है, इस पिटिशन में ये बात बोली गई कि यूएस में क्या किया जाता है, यूएस में लीथल इंजेक्शन दिया जाता है। लीथल इंजेक्शन क्या होता है कि इस लीथल इंजेक्शन में आ, कई अलग-अलग तरीके की जो ड्रग्स हैं उनको एक साथ मिक्स करके जो है वो बॉडी में इंजेक्ट किया जाता है ताकि जो पर्सन है उसकी रैपिड डेथ हो सके। तो पिटिशन में ये बोला गया है कि जो लीथल इंजेक्शन जो दिया जाता है उससे भी ज़्यादा क्रूअल तरीका है हैंगिंग का जो प्रोसीजर है। तो हमें क्या करना है, इसको चेंज करना है और इसको कुछ अल्टरनेटिव जो है वो हमारे यहाँ पर इम्प्लीमेंट होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है श्रीलंका को लेकर के, और आईएमएफ जो है उन्होंने थ्री बिलियन डॉलर का थ्री बिलियन डॉलर का श्रीलंका को क्या दे दिया है, मनी दे दिया है। मस, मतलब एक तरीके से ये एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी जो है उनको देने की कोशिश की गई है। अब ये एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी क्या होती है, ईएफएफ हमारे इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इस तरीके की जो टर्म है वो न्यूज़ में रहती है। और स्पेसिफिक अगर हम बात करें प्रीलिम्स में तो इस तरीके की टर्म्स न्यूज़ में थी, वो किससे रिलेटेड थी, इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं और इसका क्या मीनिंग है, इस तरीके के क्वेश्चन जो है प्रीलिम्स में पूछ लिए जाते हैं। देखो इकोनॉमिक्स में आपको मैक्सिमम क्वेश्चन, आप प्रीलिम्स ले लो, मेंस ले लो, यूपीएससी में आपको करंट बेस्ड क्वेश्चन जो है वो देखने को मिलेंगे। जैसे कि अगर हम भी अगर हम बात करें श्रीलंका, साथ ही साथ में हम बात करें पाकिस्तान, इकोनॉमिक क्राइसिस जो है वो देखने को मिल रहा है वहाँ पर। तो क्वेश्चन इस तरीके से आ सकता है कि साउथ एशिया के जो कंट्री है वहाँ पर इस तरीके की प्रॉब्लम जो है वो बढ़ रही है, बांग्लादेश में भी इस तरीके के इशू देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरीके की जो प्रॉब्लम है, क्या ये प्रॉब्लम जो है वो यूनिवर्सल है या फिर अगर हम बात करें तो स्पेसिफिक साउथ एशिया जो है इससे ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है। तो इस तरीके के क्वेश्चन मेंस में पूछे जा सकते हैं कि क्या बेसिक रीजन आपको लगते हैं। तो उसमें कुछ आप पॉइंट पॉजिटिव में बताओगे, कुछ नेगेटिव में बताओगे और फिर भी फॉरवर्ड में अपना आंसर लिखोगे। ओके, और इकोनॉमिक क्राइसिस क्या होता है, देखो जब भी क्वेश्चन आता है ना, मेंस में क्वेश्चन आता है तो उसमें जो आपकी की टर्म्स जो होती है उसको फोकस करते हुए जो है वो आप स्टार्ट कर सकते हो अपने क्वेश्चन का आंसर। और क्वेश्चन का आंसर जो है वो आपको कैसे स्टार्ट करना है, ये चीज़ें आती हैं प्रैक्टिस से। आप जितने ज़्यादा क्वेश्चन को आंसर लिखने की कोशिश करोगे उतना ज़्यादा अपने आप को इवेल्युएट आप कर पाओगे, उतना ज़्यादा आप समझ पाओगे कि किस तरीके से हम और अच्छे से इस क्वेश्चन को जो है वो शुरुआत कर सकते हैं। तो ये जो E F F extended fund facility जो है इसको आपको अच्छे से डिफाइन करना आना चाहिए, इसकी एक बेसिक मीनिंग आपको पता होना चाहिए।
ईएफएफ में क्या होता है, कोई भी कंट्री जो जो फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है उसको दी जाती है। मतलब मान लो कोई कंट्री जो है, जैसे श्रीलंका जो है, यहाँ पर पेमेंट प्रॉब्लम देखने को मिल रही है और कुछ इश्यू देखने को मिल रहे हैं, तो यहाँ पर जो भी स्ट्रक्चरल वीकनेस है उसको दोबारा से रिड्रेस करने के लिए आईएमएफ ने सपोर्ट करने की कोशिश की है। और हमने ये देखा कि पेरिस क्लब जो होता है, जिसमें हमारा इंडिया, जापान, ये जो कंट्री है, आ, उस क्लब ने जो है एक तरीके से सपोर्ट करने की कोशिश की, इंडिया, चाइना, जापान। और यहाँ पर इंडिया और जापान ने जो है वो आईएमएफ को अपनी तरफ से एक तरीके से श्योरिटी दी कि श्रीलंका को जो है वो सिक्योर करना चाहिए, उसको फाइनेंशियल असिस्टेंस देने की ज़रूरत है, क्योंकि दोबारा से उसको रिवाइवल स्टेज ग्रोथ में लाने के लिए मनी जो है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी क्या होता है, एक तरीके से फाइनेंशियल असिस्टेंस होती है, मनी दिया जाता है ताकि जो भी कंट्री में जो भी इशू देखने को मिल रहे हैं उनको सॉल्व किया जा सके। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर, और यहाँ पर हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे। अभी देखो अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में हमारी जो गवर्नमेंट है वो कोशिश कर रही है कि वहाँ पर हम क्या करें, पोर्ट सिटी बना दें, वहाँ पर टाउनशिप डेवलप कर दें, वहाँ पर हम क्या कर दें, एयरपोर्ट डेवलप करें, वहाँ पर और मेगा प्रोजेक्ट जो है सोलर विंड प्रोजेक्ट एस्टेब्लिश करें ताकि टूरिज्म सेक्टर जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट हो सके। तो यहाँ पर राइटर जो है उन्होंने बोला है कि ग्रेट निकोबार में ये जो प्रोजेक्ट आप एस्टेब्लिश कर रहे हो ये आपकी बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि इंडिया जो है वो बार-बार ये बात करता है कि हम एनवायरनमेंट को प्रोटेक्शन करेंगे, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाएंगे, लेकिन गवर्नमेंट का ये जो प्रोजेक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर एक तरीके से डिवास्टेशन जो है वो क्रिएट करेगा। जी किस किस तरीके से, एक तो देखो वहाँ पर आप टाउनशिप डेवलप करोगे, वहाँ पर आप पोर्ट बनाओगे, तो क्या करोगे, पोर्ट बनाओगे, टाउनशिप डेवलप करोगे, पेड़ जो है उनको काट दोगे। अब पेड़ को काटने के बेसिस पर यहाँ पर राइटर बोल रहा है कि वहाँ बात कर रहे हैं कि, क्योंकि ये बात बोली जाती है ना कि जितने पेड़ काटो उससे ज़्यादा पेड़ लगाओ, तो बोला जा रहा है, गवर्नमेंट बोल रही है कि क्या करेंगे हम, वहाँ से काटेंगे और हरियाणा और मध्य प्रदेश में लगा देंगे। अरे वहाँ पर प्रॉब्लम हो रही है, वहाँ पर आप अगर वहाँ की बायोडाइवर्सिटी को नुकसान पहुँचाओगे, वहाँ पर जो भी फ्लोरा एंड फोना है वो इफेक्ट होंगे और उसको आप अल्टरनेटिव बोल रहे हो कि वहाँ पर इम्प्लीमेंट कर देंगे, तो उसका रिजल्ट नहीं देखने को मिलेगा। दूसरा है कोरल रीफ्स। कोरल रीफ्स जो है वो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से वैसे ही इफेक्ट हो रही हैं, और अगर वहाँ पर पोर्ट सिटी डेवलप की जाती है, पोर्ट एरिया डेवलप किया जाता है, तो कोरल्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होंगे। और इसके लिए क्या बोला जा रहा है कोरल्स के लिए कि इनको जो है वो ट्रांसलोकेट करके दूसरे एरिया में जो है वो डेवलप किया जाएगा। लेकिन कोरल्स का क्या होता है कि अगर उनको ट्रांसलोकेट करके कहीं और एस्टेब्लिश करने की कोशिश की जाती है तो वो वहाँ पर डेवलप नहीं हो पाते हैं। Transplanted corals do not have a high survival rate and are susceptible to bleaching according to various studies. बहुत सारी स्टडीज में बात सामने आई है। तो वो ही प्रॉब्लम और फिर वही सॉल्यूशन आप देने की कोशिश कर रहे हो जो बातें रिसर्च में सामने आ चुकी हैं, लेकिन फिर भी हम वही बात बोल रहे हैं कि हम ये कर देंगे, हम ऐसे कर देंगे, तो इस तरीके से तो प्रॉब्लम जो है वो सोल्व नहीं होगी, बढ़ेगी। यहाँ पर राइटर ने बोला कि देखो इंडिया ने हमेशा अपना फोकस किया है एनवायरनमेंट के प्रोटेक्शन को लेकर के, क्लाइमेट चेंज को रोकने को लेकर के, लेकिन यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट ने जो अपना प्रोसीजर जल्दी से एस्टेब्लिश करने की जो कोशिश की है उसकी वजह से लगता है कि गवर्नमेंट जल्दी से इस प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करना चाहती है, चाहे इसका रिजल्ट जो है वो कुछ भी रहे। अब यहाँ पर ग्रेट निकोबार जो है वहाँ की पॉपुलेशन अभी काफ़ी कम है, लेकिन अगर वहाँ पर ये टाउनशिप ये सब डेवलप होती हैं तो इसकी वजह से बहुत सारी पॉपुलेशन, बहुत सारे टूरिज्म जो है वहाँ प्रमोट होगा, बहुत सारी पॉपुलेशन बढ़ेगी, वहाँ पर बहुत सारे जो ट्राइब्स हैं वो भी इससे इफेक्ट होंगी। ओके, तो कोशिश हमें क्या करनी चाहिए कि हमारे इस तरीके के जो प्रोजेक्ट हैं वो अच्छी कंडीशन में एस्टेब्लिश हों और इसकी वजह से ऐसा ना हो कि अभी तो आप एस्टेब्लिश कर दिए, नुकसान इतना हो गया कि फिर बाद में उसकी भरपाई ही नहीं हो पा रही है। ओके, क्योंकि कल भी हमने ये देखा था कि आईपीसीसी की एक रिपोर्ट आई है, आईपीसीसी ने एक बात बोली है कि अगर 1.5 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर अगर अर्थ का इंक्रीज हो जाता है फिर आप चाहे कुछ भी कर लो वो इरिवर्सिबल हो जाएगा, उसको आप दोबारा से रिवर्ट कर ही नहीं पाओगे। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है तो केरला गवर्नमेंट जो है उन्होंने डिसीजन लिया है कि हम क्या कर देंगे, कोझिकोड जो उनका जगह है वहाँ पर हम वेस्ट टू एनर्जी प्रोजेक्ट जो है वो लगाएंगे और ये स्टेट का पहला इस तरीके का प्रोजेक्ट होगा। ओके, मतलब जो भी वहाँ पर वेस्ट जनरेट होता है उससे हम एनर्जी बनाएंगे। ओके, अब ये वेस्ट टू एनर्जी प्रोजेक्ट जो है वो किस तरीके से काम करते हैं, तो इसमें क्या होता है कि आपका जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जो प्रोजेक्ट होता है उसके ऊपर एक तरीके से बर्डन होता है। इंडिया में प्रेजेंट टाइम में जितना भी सॉलिड वेस्ट जनरेट होता है उसमें से 55 टू 60% जो होता है वो होता है बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक वेस्ट, जिसको आप ऑर्गेनिक कंपोस्ट में या फिर बायोगैस में कन्वर्ट कर सकते हो। 25 टू 30% जो होता है वो होता है non biodegradable dry waste. Okay, और, अ, इसमें से अराउंड 15% सिल्ट स्टोन ड्रेन वेस्ट जो है वो होता है। और बायोडिग्रेडेबल ड्राई वेस्ट जो होता है ओनली टू टू थ्री परसेंट जो होता है इसमें होता है hard plastic metal e waste जो रिसाइकलेबल होता है। और जो रिमाइंडर मतलब बचा हुआ होता है जैसे कि low grade rags, plastics, cloth, इनको आप रिसाइकिल नहीं कर सकते हो। तो ये जो पार्ट जो नॉन रिसाइकलेबल है जिसको आप रिसाइकिल नहीं कर सकते हो उसको क्या किया जाता है, उस ड्राई वेस्ट को किया जाता है एक तरीके से सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट जो प्रोजेक्ट है उसके अंडर इकट्ठा किया जाता है। और इन सारे मटेरियल जो है इनकी, अ, reduces the efficiency of recycling और अदर ड्राई एंड वेट वेस्ट। मतलब सीधी सी बात यह है कि वो सारा पार्ट जितना ज़्यादा आप बायोगैस में बायोडिग्रेडेबल जो कचरा है, वेस्टेज है, उसको अलग कर लो। फिर वो जो जिसको आप रिसाइकिल कर सकते हो उसको आप अलग कर लो। बहुत सारा ऐसा पोर्शन बच जाता है, कुछ ऐसा पोर्शन बच जाता है जिसको आप ना रिसाइकिल कर सकते हो ना जब जिसको डिग्रेडेबल जो वेस्टेज है तो उसको फिर एनर्जी में कन्वर्ट करने की कोशिश की जाती है। तो कोझिकोड में ये प्रोजेक्ट बनाने की कोशिश की जा रही है। तो कोझिकोड की पॉपुलेशन लगभग है 6.3 लाख और वहाँ पर अगर हम डेली बेसिस पर देखें तो 300 टन जो है वो कचरा निकलता है, सॉरी, और इसमें से 205 डेली जो कचरा निकलता है 205 टन पर डे, ये जो है वो बायोडिग्रेडेबल होता है और 95 टन पर डे जो है वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है। तो म्यूनिसिपैलिटी अभी क्या करती है, इन सारे प्लांट्स में जो नॉन बायोडिग्रेडेबल जो वेस्टेज है उसमें से 5 टन पर डे जो है, 95 टन पर डे में से 5 टन पर डे जो है इसको क्या कर दिया जाता है, रिसाइकिल किया जाता है। और बचा हुआ जो है वो नॉन रिसाइकिल होने वाला ड्राई वेस्ट होता है, तो उसको वेस्ट टू एनर्जी प्लांट में यूज किया जाएगा। अब देखो यहाँ पर बताया गया है कि वेस्ट टू एनर्जी प्लांट जो है वो फेल हो रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पहली बार कोझिकोड में किया जा रहा है, अदर अदर स्टेट में भी इस तरीके के प्लांट्स हैं, लेकिन वो वेल एस्टेब्लिश नहीं है, उनका जो रिजल्ट है ना वो उतना नहीं है जितना होना चाहिए। क्या इसकी बेसिक इशू है? देखो हमारे यहाँ पर क्या होता है, चाहे कितना ही हम अवेयरनेस कर दें, अभी भी हमारे यहाँ पर जैसे ही घर से बाहर कचरा निकलता है तो वो एक तरीके से कंपोजिट होता है, मतलब सेग्रीगेटेड कचरा नहीं होता है कि ये गीला कचरा है ये सूखा कचरा है, इस तरीके से नहीं होता है। या फिर जो बायोडिग्रेडेबल या नॉन बायोडिग्रेडेबल कचरा जो है, वेस्टेज जो है, वो भी सेग्रेट सेग्रेट हमारे यहाँ पर नहीं होता है। अब वो सेग्रीगेट नहीं होता है तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। इसी वजह से जो वेस्टेज होता है वो मॉइस्ट होता है और उससे एनर्जी जनरेशन में जो है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होता है। ओके, तो जब मॉइस्ट वेस्टेज का हम यूज़ करते हैं वेस्ट टू एनर्जी प्लांट में, तो उसकी वजह से कैलोरीफिक जो यूनिट है वो काफ़ी कम आती है। जैसे कि अगर इस तरीके का जो मिक्स्ड इंडियन वेस्ट होता है उसमें 1500 किलो कैलोरी पर किलोग्राम इतनी एनर्जी जो है वो जनरेट होती है, और कोल जो है उससे कैलोरीफिक वैल्यू जो है उसकी वो 8000 किलो कैलोरी पर किलोग्राम होती है। ओके, तो ये ज़्यादा हो सकती है, लेकिन लेकिन क्या होता है इसकी वजह से जब मॉइस्ट वेस्टेज होता है तो उसकी वजह से कैलोरीफिक वैल्यू जो है वो काफ़ी कम आती है। दूसरा इशू क्या होता है कि इस तरीके के जो प्रोजेक्ट होते हैं ना, solid to waste, waste to waste to energy plant, इसमें क्या होता है कि एक यूनिट जनरेट करने में जो है वो सेवन टू एट रुपीज़ का खर्चा आ जाता है। दूसरी तरफ अगर हम देखें तो सोलर पावर प्लांट में खर्चा आता है तीन से चार रुपये पर यूनिट, तो इसकी वजह से भी इसका जो एग्जिस्टेंस है वो कम देखने को मिलता है। ओके, साथ ही साथ में यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जितना भी हमारा वेस्टेज होता है वही सेम प्रॉब्लम जो हमने देखा कि सेग्रीगेटेड नॉन रिसाइकेलेबल जो ड्राई वेस्टेज जो होता है वो सेग्रीगेटेड नहीं होता है, और अगर हम ओल्ड टाइप को यूज़ करते हैं तो उसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा नहीं आता है। तो हमें प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यही है कि जितना भी नॉन बायोडिग्रेडेबल ड्राई वेस्टेज है वो उसको हमें अच्छे लेवल पर जो है वो इम्प्लीमेंट करना चाहिए और जितनी भी पॉपुलेशन है उसमें अवेयरनेस क्रिएट करनी चाहिए। और इस तरीके के जो प्रोजेक्ट हैं अगर इम्प्लीमेंट हो पाते हैं तो वेस्टेज का जो इशू है वो काफ़ी अच्छे से सॉल्व हो पाएगा और इस तरीके के प्रोजेक्ट और अच्छे से इम्प्लीमेंट हो गए तो जो भी स्वच्छ भारत अभियान जो हमने लॉन्च किया था उसके और अच्छे रिजल्ट जो हैं वो देखने को मिलेंगे। तो प्लांट्स में क्या-क्या हमने इशू डिस्कस किए, इन सारे इश्यूज को हमें सॉल्व करना चाहिए, तभी जाकर के रिजल्ट जो है वो देखने को मिलेगा। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर देखो कल हमने डिस्कस किया था कि कोविड का एक नया वेरिएंट देखने को मिल रहा है और ये जो वेरिएंट है ना, देखो जो अलग-अलग वेरिएंट है उनका कंबाइनेशन जो देखने को मिलता है उसकी वजह से वेरिएंट क्रिएट हुआ है, तो उसके बारे में यहाँ पर बेसिक बातें बताई गई हैं। नेक्स्ट हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे होमोसेक्सुअलिटी को लेकर के। तो इस आर्टिकल में देखो यहाँ पर जो सेम सेक्स मैरिज की डिमांड की जा रही है, ओके, कि जो सेम सेक्स मैरिज जो करते हैं उनको मैरिज का जो सर्टिफिकेट जो है वो उनको चाहिए ताकि बहुत सारे एज ए पार्टनर जो बेनिफिट मिलते हैं वो उनको भी मिल सके। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चन के थ्रू जो है वो हमें समझाने की कोशिश की गई है कि सुप्रीम कोर्ट में जो पिटीशन डाली गई है सेम सेक्स मैरिज की रिकग्निशन को लेकर के क्यों ज़रूरी है। देखो गे और लेस्बियन जो कपल्स होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा इशू जो है वो फेस करने होते हैं। तो यहाँ पर एक एग्जांपल दिया है कि दीपक शर्मा जो है वो लास्ट वीक बेंगलुरु में एक हॉस्पिटल में थे और उनको कुछ सर्जरी उनकी होनी थी। उनका जो पार्टनर था वो उनके साथ प्रेजेंट था, लेकिन डॉक्टर्स ने ये बात बोली कि या तो इनका फैमिली मेम्बर जो है वो इन डॉक्यूमेंट्स पे साइन करे, इनका जो फ्रेंड है वो इस पे साइन नहीं कर सकता है। तो अगर सेम सेक्स मैरिज को रिकग्निशन मिली हुई होती तो वो पर्सन जो है वो एज ए पार्टनर अपने साइन वहाँ पर कर सकता था, एज ए फैमिली मेम्बर अपने साइन कर सकता था और जो पेशेंट को जो पेन जो फेस करना पड़ा वो पेन फेस नहीं करना पड़ता। दूसरा यहाँ पर बात की गई है एक अदर केस की, जैसे कि यहाँ पर बताया गया है कि दो पर्सन लेस्बियन और गे गे कपल, उन्होंने जो है वो एक होम खरीदा और उसमें क्या है कि जो होम है वो जो पर्सन उन्होंने अपने भाई के साथ में मिलकर के उसका जो भी लीगल प्रोसीजर जो होता है वो कर पाए, क्योंकि पार्टनर को जो है एज ए पार्टनर के रूप में सेम सेक्स मैरिज को जो है वो अलाउ नहीं किया गया है। दूसरा यहाँ पर बताया गया है कि देखो अगर गे एंड लेस्बियन जो है वो चाइल्ड अडोप्ट करते हैं या सरोगेसी आईवीएफ के थ्रू जो है वो बच्चा होता है, तो उसमें अगर मैरिज को इनको अलाउ नहीं किया जाता है तो वो बच्चा जो है उसके मान लो कुछ टाइम के बाद में उनके रिलेशन जो है वो सेपरेट होते हैं, तो उसमें उस बच्चे का क्या प्रोसीजर रहेगा वो नहीं हो पाएगा। साथ ही साथ में अडॉप्शन का प्रोसीजर जो है, साथ ही साथ में एक फैमिली एक पार्टनर के रूप में जो बेनिफिट मिलता है, अगर एक मैन एंड वीमेन मैरिज करते हैं उनको जो बेनिफिट मिलता है जैसे कि मेडिकल हेल्थ इंश्योरेंस, जो भी उनका पीएफ का फंड, ये सारा जो प्रोसीजर होता है, ओके, तो उसमें अगर एक पार्टनर को अगर आपने एक लीगलिटी नहीं दी तो उनको वो सारी सुविधाएँ मिल ही नहीं पाएंगी और बहुत सारे इश्यू जो हैं वो क्रिएट होंगे। हमारे इंडिया में 2018 में नवतेज जौहर जो केस है उसमें होमोसेक्सुअलिटी जो है उसको डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया था। 2017 में सुप्रीम कोर्ट जो है उन्होंने सेक्सुअल ओरिएंटेशन जो है उसको रिकॉग्नाइज किया था और उसको राइट टू प्राइवेसी के अंडर जो है वो प्रोटेक्ट किया गया था। तो यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल के थ्रू ये समझाने की कोशिश की गई है कि सेम सेक्स मैरिज को हमें रिकॉग्निशन देना चाहिए ताकि जो भी इशू हैं एज ए पार्टनर जो बेनिफिट मिलने चाहिए वो उन सारे पार्टनर्स को भी मिल सके और जो भी प्रोसीजर है वो अच्छे से इम्प्लीमेंट हो पाए। ओके, तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देखो बहुत दिनों से हमारा जो the Hindu का जो अपलोडिंग प्रोसीजर है वो काफ़ी लेट चल रहा है। आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको एवरेज टाइम जो है कि किस टाइम जो है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होता है कि हम उस टाइम जो है फिर आपके अकॉर्डिंग the Hindu को अपलोड करने की कोशिश करेंगे। तो आप टाइम पीरियड आप जो है वो मेंशन कर सकते हो कमेंट बॉक्स में कि कब जो है वो आपको the Hindu newspaper का वीडियो जो है वो चाहिए। ओके, और आपके जो सजेशन है वो हमें काफ़ी बेनिफिट प्रोवाइड करते हैं। आपको जो भी चीज़ों को लेकर के लगता है आप अपने सजेशन जो है वो हमें दे सकते हो। Okay, thank you.